Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आप सभी को नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आज है New Year. मैं अपना New Year keise celebration ki आप सबके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। तो सुबह सुबह मैं उठ के नहा धो के मंदिर आई हूँ। आज छोटा भाई का बर्थडे भी है, उसके लिए भी पूजा करने आए हैं और New Year स्पेशल भी पूजा करना आए हैं। तो मैं हर साल New Year में जगन्नाथ मंदिर जाती हूँ, खड़गपुर में रहती हूँ तो खड़गपुर का जगन्नाथ मंदिर जाती हूँ। तो आज मैं भुवनेश्वर में हूँ, तो भुवनेश्वर में मेरे भाई का क्वार्टर के पास में ही आ, मंदिर है, जगन्नाथ मंदिर। तो वहाँ पे हम लोग आए थे सारे, मेरे दोनों बेटी, मेरे छोटा वाला भाई और भाभी। पापा मम्मी क्वार्टर में ही है, नहीं आए हैं। और उसके बाद नंदनकानन के सामने में थोड़ा सा हम लोग सेल्फी वगैरह ले रहे हैं, देख सकते हैं। और सुबह का नाश्ता हम लोग यहीं दुकान से ही इडली वगैरह लेके जा रहे हैं। तो मेरे भाई का क्वार्टर अंदर में ही है, नंदनकानन का अंदर में, मतलब वहाँ पे ये देखिए बोर्ड सब लगाया गया है, मतलब घुसते ही लेफ्ट साइड में उसका क्वार्टर है। तो हम लोग 25 तारीख से नहीं 26 तारीख से आए हुए हैं। हस्बैंड चले गए हैं वापस, उनका काम है। मैं हूँ, मेरे दोनों बेटी है और मेरे ससुर जी है। तो ये नंदनकानन का थोड़ा फ्रंट गेट का थोड़ा सा वीडियो वगैरह बनाई हूँ थोड़ा बहुत। इसका पूरा ब्लॉग आप लोग को और एक वीडियो में देखने को मिलेगा, पूरा नंदनकानन आप लोग कैसे आएंगे, कितना टिकट लगेगा, कितना पैसा खर्चा होगा, कैसे सब मैं दिखाऊंगी। तो आज बस New Year है, इसीलिए थोड़ा बहुत आप लोग के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। और आज भी ना सुबह सुबह यहाँ पे भीड़ हो गया है, देख सकते हैं लोग का आना जाना शुरू हो गया है। तो चलिए मैं जाती हूँ क्वार्टर।
तो फ्रेंड्स हम लोग अभी मंदिर से आ गए हैं, अभी क्वार्टर।
तो आने के बाद मंदिर से यहाँ पे देखिए ड्रेस वगैरह चेंज करके मैं ब्रेकफास्ट कर ली। ब्रेकफास्ट करने के बाद मैं लंच बना रही हूँ। तो आज मैं बना रही हूँ वेजिटेबल चिल्ली। तो फूलगोभी, आलू, मटर सारे को मिक्स करके वेजिटेबल चिल्ली बना रही हूँ। और दही बैगन बनाऊँगी, उसके साथ थोड़ा सा दाल बनाऊँगी और थोड़ा सा साग और है रायता। तो लगभग मेरा हो गया है बनाना, पूरा वीडियो आपके साथ शेयर नहीं कर रही हूँ। उसके बाद देखिए यहाँ पे पापा दोनों बेटी सब लंच कर रहे हैं और हम लोग और मेरे पापा जी मतलब मेरे ससुर जी बाद में लंच करेंगे क्योंकि वो थोड़ा सा बाद में नहा रहे हैं। तो चलिए उसके बाद ये है 2 तारीख का वीडियो। सुबह सुबह हम लोग खड़गपुर के लिए निकल चुके हैं। तो भुवनेश्वर से हम लोग का ट्रेन था 6 बजे और मेरे बड़ा वाला भाई भी आया था, तो वो हम लोग को स्टेशन तक पहुंचा दिया। हम लोग 3 बजे से उठ के रेडी होके आए। उसका क्वार्टर से रेलवे स्टेशन है पंद्रह या सत्रह किलोमीटर से दूर है। तो ट्रेन का कुछ नज़ारा है। उसके बाद हम लोग खड़गपुर स्टेशन पहुंच गए ग्यारह बजे के आसपास और यहाँ पे हस्बैंड आए थे हम लोग को लेने। और अभी देखिए पूरा धूप लग रहा है, तब तो बड़ा ठंडा लग रहा था। तो चलिए घर जाते हैं। हो गया है एक हफ्ता हम लोग घूम रहे थे। और देखिए जैकेट पहन के मैं हूँ, मेरे पापा जी पीछे, बच्चे लोग इस साइड में।
तो फ्रेंड्स हम लोग ग्यारह बजे खड़गपुर स्टेशन पहुंचे और घर आने के बाद फिर हम लोग लंच बनाए। लंच बना के फिर सब्जी हम लोग बनाए नहीं, तो दोनों माँ बेटी जाके गोल बाजार से खरीद के लेके आए पंजाबी ढाबा से चिकन और पनीर का सब्जी, क्योंकि टाइम भी नहीं था ज़्यादा, इसीलिए फटाफट से हम लोग लंच कर लिए। लंच करके क्योंकि भोर हाँ, तीन बजे से मैं उठी थी तो नींद आ रहा था और बच्चे लोग को भी अच्छे से सोए नहीं थे, इसलिए हम लोग खाना खा के बर्तन भी नहीं धोए, ऐसे ही सो गए थे, मतलब रेस्ट किए थे। और अभी शाम का टाइम हो रहा है, छः बज रहा है और अभी मेरी बड़ी वाली बेटी और हस्बैंड गए हैं गोल बाजार स्वेटर खरीदने उसके लिए, मतलब डेली यूज वाला, उसका छोटा पड़ गया है इसीलिए। तो हम लोग का New Year कुछ इस तरह सा था। और हम लोग कहाँ कहाँ New Year में मतलब पच्चीस तारीख से लेके थर्टी वन दिसंबर तक कहाँ कहाँ घूमे आप लोग को एक एक ब्लॉग में दिखाऊंगी। तो आज का ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। तो I hope आज का ब्लॉग आप सभी को पसंद आया होगा। पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए, शेयर शेयर कीजिए और नए हैं तो चैनल को subscribe कर दीजिए। चलिए चलिए कल फिर मिलते हैं और एक न्यू ब्लॉग के साथ।